जय हिंद दोस्तों, आज की महत्वपूर्ण कक्षा प्रारंभ करें उससे पहले आज मैं आपको अनअकैडमी के बारे में बताना चाहूँगा। दोस्तों, आप घर बैठे अनअकैडमी के टॉप एजुकेटर के द्वारा पढ़ सकते हैं, जिसमें आपको 500 प्लस फ्री में लाइव क्लासें मिलेंगी। साथ ही साथ वीकली मॉक टेस्ट होंगे, 20,000 प्लस लाइव क्वेश्चन और भी बहुत कुछ अनअकैडमी के माध्यम से मिलने वाला है। तो अभी आप डाउनलोड करें अनअकैडमी ऐप को, M P P S C Vyapam select करके रेफरल कोड सुमित जैन जैसे ही आप डालेंगे तो आपको यह फ्री प्लान एक्टिव हो जाएगा। साथ ही साथ दोस्तों, यदि आप M P P S C prelims को क्लियर करना चाहते हैं तो अभी आप अनअकैडमी के ब्रह्मास्त्र को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसमें आपको एम पी जी के एवं करंट अफेयर्स डेढ़ सौ घंटे के कैंप के द्वारा आपके लिए ले, लिया जा रहा है, वो भी बिल्कुल फ्री है। 10 से 12 जनवरी तक यह रहेगा, जिसमें एमपी के टॉप एजुकेटर आपको एमसीक्यू क्वेश्चन के द्वारा रिवीजन यहाँ पर कराएंगे, पीडीएफ नोट्स प्राप्त होंगे। तो दोस्तों देरी ना करें, अभी अनअकैडमी ऐप को डाउनलोड करें, मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दी रखी है, तो आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं और अपनी तैयारी को मजबूत बना सकते हैं। ठीक है दोस्तों, और आप अपनी तैयारी को अच्छे करने के लिए यदि एमसीक्यू क्वेश्चन चाहते हैं तो आपके लिए अनअकैडमी लेकर के आए हैं फ्री लेंथ टेस्ट, जिसमें कि आपको फुल टेस्ट यहाँ पर मिलने वाले हैं। यहाँ पर चार लाइव मॉक टेस्ट मिलेंगे और 20 plus full length mock test यहाँ पर पिछले महीनों में जो लाइव हुए हैं वो आपको यहाँ पर फ्री में मिलने वाले हैं दोस्तों। यही नहीं, टॉप थ्री रैंक को मिलेगा वन मंत्र का फ्री सब्सक्रिप्शन जो इस टेस्ट में आएंगे। तो आज ही जीत की तैयारी दर्ज करें अनअकैडमी के साथ। आएँ अब जान लेते हैं अनअकैडमी के प्लस बैच के बारे में, जो कि आपके हर एग्जाम के लिए परफेक्ट है। जी हाँ दोस्तों, अनअकैडमी के साथ आप अपने प्रिपरेशन को बहुत मजबूत कर सकते हैं और कोई भी बैच आप अपनी सुविधा के अनुसार M P P F C prelim 2020 में सिलेक्शन के लिए ज्वाइन कर सकते हैं। ये सारे बैच जल्दी ही शुरू हो रहे हैं। आप अपनी प्रिपरेशन में जहां भी है आपको बहुत मदद करने वाले हैं। तो आएँ जानते हैं इन बैच के बारे में। दोस्तों क्लास के, के लास्ट में भी और इन बैच की जानकारी आपको दी जाएगी। जवाहर रोजगार योजना लागू हुई। जवाहर रोजगार योजना कब लागू हुई थी? तो आपको बता दें योजना लागू हुई थी, सन से संबंधित भी क्वेश्चन आ जाते हैं योजना में, तो उन्नीस सौ नवासी को। इससे आपको एक आइडिया लग जाए किस किस से संबंधित क्वेश्चन आने हो, आप पे कितने उत्तर बन रहे हैं। जरूर कमेंट में बताना दोस्तों कि बाल विकास के तीस में से कितने बने, हिंदी के कितने बने और संस्कृत के कितने बने, तीस में से उसमें साठ में से कितने बन रहे हैं। फिर आपको अंदाज़ा लगेगा और मुझे भी लगेगा कि आपको कितनी तैयारी करानी है। काली मिट्टी उपयुक्त है, किसके लिए उपयुक्त है काली मिट्टी? तो यहाँ पर इन दो में से ही उत्तर है, जल्दी से बता दें अब कौन सा है। तो आपको बता दें कपास के लिए। किसके लिए है? कपास के लिए।
दाल किस पौष्टिक अंश का स्रोत है? दाल किस पौष्टिक अंश का स्रोत है? तो दाल में क्या पाया जाता है? कई लोग कहते हैं दाल खाओ क्यों? क्योंकि उसमें प्रोटीन पाया जाता है, प्रोटीन, ठीक है। भारत सरकार ने सूचना का अधिकार अधिनियम कब पारित किया? जल्दी से बता दें, भारत सरकार ने सूचना का अधिकार अधिनियम कब पारित किया? तो आपको बता दें इसका उत्तर हो जाएगा बी, 2005 में पारित किया था। आगे, भारत में कितने राष्ट्रीयकृत बैंक हैं? कितने राष्ट्रीयकृत बैंक हैं? चलो इन्हीं दो ऑप्शन में से बता दो, जल्दी से कमेंट कर दो कौन सही बता रहा है दोस्तों। हाँ बिल्कुल सही पहचान रहे हैं, उन्नीस है। राष्ट्रीयकृत बैंक कितने हैं? उन्नीस है। आप देख लीजिए भी आपको कितनी पढ़ाई की ज़रूरत है। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़ गए होंगे दोस्तों, अब चिंता नहीं करें, डेली आप थोड़ा सा समय निकालें, हम कुछ ना कुछ वीडियो जो आपके लिए ला रहे हैं पढ़ते जाएं। भारतीय जनता पार्टी का चुनाव चिन्ह क्या है? भारतीय जनता पार्टी का चुनाव चिन्ह बताना है, कमल का फूल सबको पता है, ठीक है। मानव पूंजी के मुख्य घटक हैं, वर्तमान के हिसाब से प्रश्न लिए गए जो पूछे जा सकते हैं, ठीक है ना। हाँ, आप लोग एक और चीज़ कमेंट में ज़रूर बताना कि आप किस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। माध्यमिक शिक्षक की तो कर रहे हैं छः से आठ के लिए, छः से दस के लिए, लेकिन क्या यूपी टेट है या रीट है या और कोई एग्जाम है तो वो आप ज़रूर बताइए। मानव पूंजी के मुख्य घटक हैं, मानव पूंजी के मुख्य घटक कौन से हैं जल्दी से बता दें। तो आपको बता दें कि मानव पूंजी के जो मुख्य घटक है वह ज्ञान, कौशल और अनुभव होना चाहिए। ये तो इनमें से सभी हो जाएंगे, ज्ञान, कौशल और अनुभव लिखा तो अनुभव कर लेना, कई बार टाइपिंग में हो जाती मिस्टेक। कार्ल मार्क्स का जन्म कहाँ हुआ था? एक आध प्रश्न आई जाता है कार्ल मार्क्स से संबंधित, तो आपको बता दें कार्ल मार्क्स का जन्म हुआ था जर्मनी में, ठीक है। किसकी उन्होंने स्थापना की थी वो आप कमेंट में बता देना। सेफ्टी लैंप का आविष्कार किसने किया? सेफ्टी लैंप जल्दी से बता दें किसने किया इसका आविष्कार। हाँ भाई, कौन देगा पहले उत्तर? तो हरफ्री डेवी ने। किसने किया? हरफ्री डेवी ने। जितने भी हमारे बालक बालिकाएं स्टूडेंट्स पढ़ रहे हों उनसे निवेदन है दोस्तों, कुछ समय की मेहनत आपको एक अच्छी ज़िंदगी भर का सुख दे सकती है। एक आध साल छः महीने की मेहनत ज़िंदगी भर के लिए नौकरी का सुख दे सकती है, अच्छी पोस्ट का, तो ज़रूर पढ़ लें, एक बार मेहनत कर लें। नोबेल पुरस्कार से सम्मानित बांग्लादेशी अर्थशास्त्री हैं। कौन है जिनमें से उन्हें नोबेल पुरस्कार मिला? बांग्लादेश के थे अर्थशास्त्री, तो वो हैं प्रोमो यूनिस। कौन है? प्रोमो यूनिस, प्रोफेसर मोहम्मद यूनिस, ऐसा कुछ हो गए, ज़्यादा डिटेल हमें नहीं पता। यूरोप का मरीज किसे कहा जाता है? यूरोप का मरीज जल्दी से बता दें। कई चीज़ें कोई पढ़ रहता है, कहीं कोई पढ़ा रहता है, कभी दिमाग में नहीं आती। तो यूरोप का मरीज जो कहा जाता है वह आपको बता दें तुर्की को कहा जाता है। किसको कहा जाता है? तुर्की को यूरोप का मरीज। हाँ बिल्कुल सही है।
लिच्छवी गणतंत्र भारत के किस राज्य में अवस्थित था? लिच्छवी गणतंत्र भारत के किस राज्य में अवस्थित था? तो आपको बता दें कि लिच्छवी गणतंत्र था, इसको अच्छे अच्छे से पढ़ा है इसके बारे में, यह बिहार में था। कहाँ पर था? बिहार। भारत में अत्यंत विनाशकारी भूकंप आया था। किस सन में आया था भैया भूकंप? अत्यंत विनाशकारी। तो अपन तब नहीं थे, याद रखिएगा जब वो आया था। वह आया था 1934 में। कब? 1934 में। निम्न में से कौन विदेशी ब्रांड नहीं है? चार ब्रांड दिए हैं, एक स्वदेशी है, बाकी विदेशी है। तो आपको हर कोई जानता है कि हमारे जिन पर हमें नाज है, जैसे टाटा ग्रुप, ठीक है, रतन टाटा जैसे महान दानी, तो ये इंडिया के हैं, बाकी हुंडई, टोयोटा और फोर्ड विदेशी हैं। सर्वाधिक वर्षा होती है, कहाँ पर होती है? वेरी वेरी आईएमपी है। तो आपको बता दें कि सर्वाधिक वर्षा के लिए सबको पता है, सब घूम के भी आए होंगे दोस्तों। तो वह कहाँ पर होती है? तो वह होती है, ठीक है, मासिमराम में। इसको शायद गलत गया, मासिमराम मेघालय में सबसे ज़्यादा वर्षा होती है। आगे देखें, भारत में योजना आयोग का गठन कब किया गया था? भारत में योजना आयोग का गठन वेरी वेरी आईएमपी है। हाँ जल्दी से बता दें तो योजना आयोग का गठन किया गया 15 मार्च 1950। दोस्तों लाइक और शेयर जरूर करना और बेल आइकन को दबा लेना सब्सक्राइब के साथ, जिससे आपको कोई वीडियो ना छूटे। और पिछले वीडियो में रिकमेंड करूंगा एक बार प्ले लिस्ट खोल लें, जिस सब्जेक्ट के वीडियो चाहिए जरूर पढ़ें। ब्रह्म समाज की स्थापना किसने की? जल्दी से बता दें, चार ऑप्शन हैं, चूंकि उत्तर तो आपको दिख गया होगा, जल्दी फटाक से देख लिया होगा। बिल्कुल राजा राम मोहन राय ने क्या की? ब्रह्म समाज की स्थापना। सोलहवीं लोकसभा में महिला सदस्यों की संख्या कितनी थी? सोलहवीं लोकसभा महिला सदस्यों की संख्या कितनी थी, जल्दी से बताइए। हाँ बिल्कुल सही पहचान रहे हैं, महिला सदस्यों की संख्या उस समय थी सिक्सटी वन, इकसठ। ठीक है दोस्तों, वर्तमान में कितनी है कमेंट में आप बताइए, आपकी भी तो देखनी है भी कितनी पढ़ाई हुई है, खोज कीजिए, क्योंकि जो मैं बोल रहा हूँ कमेंट में बताने के लिए वो कहीं ना कहीं महत्वपूर्ण है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई? चलिए कांग्रेस का प्रश्न आ गया, मुझे ही मन में शांति हो गई, नहीं तो लोग आरोप लगा देते सर आप एक पार्टी का सपोर्ट कर रहे हैं। ठीक है, जब बीजेपी का आया था। आप बताइए कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी? तो कांग्रेस सबसे पुरानी पार्टी, उसकी स्थापना हुई थी 1885 में। ठीक है, 1885 में हुई थी। दोस्तों शेयर जरूर करना है इसको आगे, अपने तीन मित्रों को अपने इस चैनल टॉप 50 स्टडी से आपको जोड़ना है। हम 150 प्रश्न का पूरा वीडियो आपके लिए मेहनत करके लाएंगे। अब आपका कर्तव्य है कि शेयर करके और लोगों को जोड़ें और वीडियो को लाइक करें। हिंदुस्तान रिव्यू का प्रकाशन किसने प्रारंभ किया? हिंदुस्तान रिव्यू, चार ऑप्शन दिए हैं, जल्दी से बता दीजिए। हाँ बिल्कुल सही पहचान रहे हैं, हिंदुस्तान रिव्यू का प्रकाशन किया था सच्चिदानंद सिन्हा जी ने। किसने? सच्चिदानंद सिन्हा ने। दोस्तों ऐसे वीडियो हम और भी आप तक जो M P P S C prelims crack करना चाहते हैं वो ध्यान से सुने कि 60 दिन का लाइव क्रैश कोर्स यहाँ पर है, लाइव एमसीक्यू जिसमें रिवीजन किया जाएगा, पीडीएफ नोट्स भी आपको यहाँ पर दिए जाएंगे। ठीक है दोस्तों, लाइव इसमें आपको ये सब्जेक्ट वाइज भी क्लासें होंगी, टॉप एजुकेटर के द्वारा आपको पीडीएफ नोट्स भी यहाँ पर दिए जाएंगे, तो आप उसके लिए भी ज़रूर तैयारी करें। स्टार्ट आपको बता दें कि स्टार्ट हो रहा है प्रीलिम्स क्लियर करने के लिए 14 जनवरी से 60 दिन का क्रैश कोर्स है, अभी ज्वाइन करें, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दी दे रखी है, तो आप आज ही इसको ज्वाइन कर लें। दोस्तों आपको और बता दें कि यदि आप mp psc की सब्जी सब्जेक्ट वाइज एमसीक्यू रिवीजन यदि आप चाहते हैं तो आपके लिए अनअकैडमी लेकर के आए हैं 60 दिन का रिवीजन बैच। ठीक है दोस्तों, रिवीजन कोर्स यहाँ पर लेकर के आ गए हैं जिसमें कि आपको सब्जेक्ट वाइज आपका रिवीजन होगा, क्लास के बाद आपको नोट्स भी दिए जाएंगे और ये स्टार्ट हो रहा है 14 जनवरी से। कब से स्टार्ट हो रहा है? 14 जनवरी से। बिल्कुल भी देर नहीं करनी है, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, जल्दी से जा कर के ज्वाइन कर लें। दोस्तों यदि आप mp psc की तैयारी स्टार्ट करना चाहते हैं तो आपके लिए मैं रिकमेंड करूंगा फाउंडेशन बैच। इसमें आपको बता दें कि बहुत अच्छे तरीके से गाइडेंस भी मिलता है, साथ ही साथ आपको फाउंडेशन बैच में प्रीलिम्स और मेंस की पूरी तैयारी यहाँ पर की जाएगी। यह 12 जनवरी से स्टार्ट हो रहा है। इसमें भी आप, इसकी भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दी है। आप अपने सपनों को साकार करें अनअकैडमी के साथ। अपना रिवीजन अपनी स्पीड में करने के लिए आप रिकॉर्डेड रिवीजन बैच ज्वाइन करें, जिसमें आपको पूरा रिवीजन यहाँ पर कराया जा रहा है। रिवीजन is very important, इसलिए आज ही बैच को ज्वाइन करें दोस्तों। यहाँ पर संपूर्ण ज्ञान कोर्स आपके लिए यहाँ पर मैं रिकमेंड कर रहा हूँ, जिसमें आपको मिलेगा ए, सब कुछ आपका रिवीजन यहाँ पर हो जाएगा। और एक आपको संकल्प बैच भी, जिसके बारे में मैंने आपको बताया था, वो भी आपको मिल रहा है। तो इन संकल्प बैच और रिवीजन बैच को आप ज़रूर ज्वाइन करें, दोनों की लिंक डिस्क्रिप्शन में है। और जिन लोगों ने प्रीलिम्स क्रैक कर लिया है उनके लिए मेरी तरफ से बहुत बहुत बधाइयाँ हैं दोस्तों। और उनके लिए लेकर के आ गए हैं यहाँ पर स्वप्न पूर्ति बैच, जिसमें कि 35 दिन में आपको प्रीलिम्स की कंप्लीट तैयारी यहाँ पर कराई जाएगी आंसर राइटिंग प्रैक्टिस के साथ। 35 दिन में आपको ये मिलेगा। आज ही अपने सफलता की सीढ़ी को एक कदम अनअकैडमी के साथ आगे बढ़ाएं। तो आइए अब दोस्तों जान लेते हैं अनअकैडमी के सब्सक्रिप्शन बैच के बारे में। आपको क्या करना है, अनअकैडमी ऐप डाउनलोड करने के पास mp psc vyapam चुनना है, गेट सब्सक्रिप्शन पर आपको जाना है और इसके बाद आपके लिए इस प्रकार से यहाँ पर पेज खुल करके आएगा, जिसमें अलग अलग सब्सक्रिप्शन है। वन मंथ का चौदह सौ चालीस का है, ऐसे थ्री मंथ सिक्स मंथ जो आपको उचित लगे आप अपने सुविधा के अनुसार ज़रूर लें। और यदि आप रेफरल कोड यूज करते हैं सुमित जैन, तो आपको 10% प्रत्येक कोर्स पर यहाँ पर डिस्काउंट भी मिल रहा है। ये विशेष आपके लिए डिस्काउंट है हमारे यूट्यूबर यूट्यूब से जो लोग देखते हैं उनके लिए, तो आप ये ज़रूर सब्सक्रिप्शन लें। इसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दी रखी है, तो आप जो भी कोर्स आपको चाहिए हो तो बिल्कुल भी देर ना करें और अनअकैडमी लर्निंग ऐप के साथ अपने एग्जाम में सफलता प्राप्त करें।